महिलाओं की खूबसूरती को लंबे और घने बालों के साथ भी जोड़कर देखा जाता है। लंबे बालों वाली महिलाओं के प्रति लोग ज़्यादा अट्रैक्ट होते हैं। चीन में एक गांव है, वहां की महिलाओं के बाल पूरी दुनिया में चर्चा का विषय बने हुए हैं। आखिर जानते हैं क्यों? दरअसल वहां हर महिला के बाल बेहद ही ज़्यादा लंबे हैं। हम बात कर रहे हैं चीन के दक्षिण पश्चिम के गुइलिन प्रांत में बसा गांव हुआंगलुओ की। यहाँ एक समाज है जिसे याओ कहा जाता है। वहाँ की महिलाओं में लंबे बाल रखने की सदियों पुरानी परंपरा है। चीन का ये गांव लॉन्ग हेयर विलेज के नाम से भी जाना जाता है। याओ समाज की महिलाएं अपनी पूरी लाइफ में ही एक बार बाल कटवाती हैं। यहाँ महिलाएं जब अपने जीवन साथी की तलाश करती हैं तो वो अपने बालों को स्कार्फ से ढक कर रखती हैं। लड़की के कटे हुए बालों को लड़की की दादी सजावटी डिब्बे में उसकी शादी होने तक संभाल कर रखती है। शादी के बाद लड़की के इन बालों को उसके पति को तोहफे में देने का रिवाज है। इस गांव में हर साल तीन मार्च को लॉन्ग हेयर फेस्टिवल मनाया जाता है, जिसमें महिलाएं गाना गाकर और डांस करके अपने लंबे खूबसूरत बालों का प्रदर्शन करती हैं। उनकी ये परफॉर्मेंस देखने टूरिस्ट खास तौर पर आते हैं, लेकिन परफॉर्म केवल शादीशुदा महिलाएं ही करती हैं। इस गांव में बाल लंबे रखने की प्रथा के पीछे एक कारण और भी है। स्थानीय लोगों का ये भी मानना है कि महिलाओं के बाल जितने ज़्यादा लंबे होंगे वो अपने परिवार के लिए उतनी ही लकी होंगी। उनका मानना है कि लंबे बाल लंबी आयु, संपन्नता और अच्छे सौभाग्य का प्रतीक है। पहले तो उनके समाज में अलग मान्यता थी। उस दौर में महिलाओं के बाल केवल उनके पति और बच्चे ही देख सकते थे। अगर किसी अन्य पुरुष ने किसी महिला के बाल बिना स्कार्फ के देख लिया तो पुरुष को लड़की के घर तीन साल पति की तरह रहना पड़ता था। पर साल उन्नीस सौ सत्तासी में ये प्रथा खत्म की गई। अब महिलाएं अपने बाल हवा में लहरा सकती हैं।